आज हम आपको एक ऐसे पदार्थ के फाइदों के बारे में बताने जा रहे हैं जिसका सेवन आपने कहीं ना कहीं जाने अंजाने में जरूर किया होगा वैपदार्थ है इमली खासकर बच्पन में तो आपने इमली जरूर खाई होगी इमली का सेवन सेथ के लिए फाइदे मंद होता है इमली खाने से कई परकार के शारीरिक समस्याओं में भी फाइदा होता है इमली का प्रयोग कई परकार के खादे पदार्थ बनाने के लिए भी किया जाता है इमली में विटामिन C, E और B के साथ ही आइरन, फासफोर्स, कैल्शियम, पटेशियम और फाइबर के साथ ही एंटी आक्सिडेंट्स भी भरपूर मात्रा में पाये जाते हैं जो कई परकार की सेह समस्याओं में फाइदे मन सिध होते हैं इमली के बीज और पते भी कई रोगों के उपचार में मदद करते हैं पाचन तंतर को रखे ठीक इमली में पाये जाने वाले तत्व पाचन तंतर को ठीक रखते हैं और पाचन समंदी समस्याओं से निजाद दिलाते हैं इसमें मौजूद फाइबर पाचन में सहिता करता है जिससे कब से रहत मिलती है रोग प्रती रोधक शमता को बढ़ाए इमली में शरीर की रोग प्रती रोधक शमता को बढ़ाने वाले गुन भी पाय जाते हैं इमली में पाया जाने वाला विटामिन सी और एंटी आक्सिडेंट्स रोग प्रती रोधक शम्ता को बढ़ाते हैं जिससे शरीर जल्दी बिमार नहीं पड़ता मोटापे को करे कम मोटापे से शुटकारा पाने के लिए इमली खाना फायदे मंद रहता है इमली में मुखे रोप से हाइड्रो सेट्रिक नामक एसिड पाया जाता है जो शरीर में बनने वाली फाल्तू चर्वी को खत्म कर देता है इमली का निमत रूप में सेवन करने से यह चर्वी धीरे धीरे कम हो जाती है और मोटापे से शुटकारा मिलता है कैंसर से करे बचाव कैंसर जैसे नामुराद रोग से बचने के लिए इमली का सेवन करने से लाब होता है इमली में एंटी अक्सिडेंट तत्व पाये जाते हैं जो कैंसर से बचाव करते हैं साथ ही इसमें टेर्ट्रिक एसिड भी पाया जाता है जो कैंसर के सेल्स को बढ़ने से रोकने में मदद करता है बलड प्रेशर को करे कंट्रोल इमली के सेवन से blood pressure control में रहता है इमली में iron potassium तत्व भरपूर मात्रा में पाय जाते हैं यह तत्व blood pressure को control करने में मदद करते हैं और साथ ही red blood cells के उत्पादन में भी सहाइक सिध होते हैं दिल को रखे स्वस्त इमली में पाय जाने वाले तत्व दिल के रोगों से बचाव करते हैं इसमें पाया जाने वाला potassium blood pressure को control करता है और fiber cholesterol के स्थर को सही रखते हैं साथ ही और anti-oxidant दिल की कारिक्षमता को बढ़ाने में मदद करते हैं लीवर के लिए हैं फायदे मन एक शोल में तथे सामने आये हैं कि ज्यादा मातरा में शराब पीने से जो लीवर को नुकसान पहुंचता है उस नुकसान को ठीक करने में इमली के पत्वों का सेवन लाबदाएक रहता है फैटी लिवर की समस्या को दूर करने में भी इमली के पते मदद करते हैं भूख बढ़ाए भूख बढ़ाने में इमली फाइदे मन्द साबित होती है पाचंत तर्थर को ठीक करके इमली भूख को बढ़ाने में मदद करती है इसके लिए गुड इमली का गुदा, थोड़ी सी दाल, चीनी और इलाइची का पानी के साथ मिश्रम बना ले इस मिश्रम को थोड़ी थोड़ी देर बाद चूशते रहने से भूख लगने लगती है डाइवटीज में है फायदे मंद डाइवटीज के मरीजों के लिए इमली बेहत गुणकारी से धोती है इसमें बलड शूगर के लेवल को कंट्रोल करने वाले गुण पाये जाते हैं साथ ही इमली शरीर में कार्बोहाइड्रेट्स को अबज़र्व करने से रोकती है इसके लिए आप एक गिलास इमली का जूस या रात को भिवोकर रखी इमली का पानी पी सकते हैं लेकिन इस रोक के ज़्यादा बड़े होने की सूर्थ में डक्टर की सलाथ जुरूर ले तवचा संबंदी समस्याओं में है लापदाइक तवचा संबंदी समस्याओं में इमली लापदाइक है आयरुवेद में इमली का प्रयोग चहरे के कील मोहासों वादाग धबों को कम करने वाद दूर करने के लिए होता है इमली में पाया जाने वाला अलफा हाईड्रॉक्सी एसिड तवचा की मृत कोशिकाओं को हटा कर कई समस्याओं से निजाद दिलाता है साथी सूरे की प्राबैंगनी किर्णों से बचाव होता है और इन किर्णों के कारन खराब हुई तवचा भी ठीक होती है गर्मियों के मौसम में कई परकार की शारीरिक समस्याओं पैदा हो जाती है इनमें लू लगना आम बात है इमली का सेवन करने से लू से बचाव होता है इसके लिए 25 गराम के करीब इमली को ए गिलास पानी में भीगो कर पीने से लू लगने से बचाव होता है लू लगने पर इमली का गुदा भी कामाता है इमली के गुदे को हाथों पैरों के तलों पर लगाने से लू का असर धीरे धीरे कम हो जाता है घावों को करे ठीक गावों के उपचार वा उनको जल्दी भरने के लिए इमली के पेड़ के पत्तों बीजों वाशाल का प्रयोग होता है क्योंकि इमली के पत्तों बीजों वाशाल में एंटी सेप्टिक वा जिवानु रोधी गुन भपूर मात्रा में पाय जाते हैं इमली के नुकसान अगर आप किसी दवाई का सेवन कर रहे हैं तो इमली खाने से परहेज करें गरवती महलाएं भी इमली खाना पसंद करती हैं लेकिन उनको भी इसके अधिक सेवन से बचना चाहिए क्योंकि विटामिन सी का अधिक सेवन एस्ट्रोजन के स्तर को बढ़ा देता है जो गरवाशे में संकुचन और बलीडिंग का कारण बन सकता है गले में खराज रहने की हालत में इमली का प्रयोग किसी भी रूप में नहीं करना चाहिए क्योंकि एक खराज की समस्या को और भी बढ़ा सकता है साथ ही शूगर के रोगी इमली का प्रयोग डॉक्टर की सलाह से करें तो सही रहेगा सो दोस्तो यह थी इमली के औशधिये गुनों से जुड़ी जानकारी ऐसी जानकारी लेकर फिर हाजिर होंगे जुड़े रही है D5 चैनल हिंदी के साथ